गुड मॉनिंग साथियों मैं जानता हूँ कि सचाई का रस बहुत गंदा है लेकिन संगर्शी सफलता का एक फंदा है दूसरों की नहीं अपने दिल की सुन मेरे यार क्योंकि ताने मारना पड़ुसियों का धंदा है चलिए आज हम लोग जीरो लेबल बेसिक मैथ में कलाफ नमबर 43 देखेंगे अब आप लोग कहेंगे की 43 नमबर कैसे चुकि इस समय हमारी अपडेट चल रही है जो पीछे चल चुकि क्लास की क्वाल्टी खराब थी उसको हम अपडेट कर रहे हैं और इस तरह से हमने दूसरी क्लास को अपडेट कर दिया जिसमें ग्राउंड में म चल ये आज हम देखेंगे कामर्सियल मैथमेटिक्स साथियों कामर्सियल मैथमेटिक्स मतलब कहने का वाड़िज जिगड़ित अगर क्लास देखें तो कच्छा साथ की मैथ होगी एकसरसाइज फोरे होगा अबयाश चारे एंसी एरटी पैटन ध्यान से देखना पूरा दे ये दैनिक जीवन में आप आलू गंजी भिंडी टेमाटर खरी देते होंगे ये सब आप सभी जानते हैं लेकिन अगर दुकान पे जाते हैं नहीं जोड़ पाते हैं तो बड़ा बिच्चती होता है है ना बड़ा गंदा महसूस होता अपनी तरफ से दुकान दार बहले गड़ लगता है ना तो इसलिए आप सबजी लेने जाते हो दुकान पे जाते हो बजार में जाते हो आपको जोड़ घटाना गुड़ा भाग तो आना ही चाहिए कि मैंने जो है दो किलो आलू अगर खरीदा है तो दस रुपया लगेगा अगर मान लेते हैं कि हम चार किलो आलू खरीदेंगे तो कितना रुपया लगेगा वैसे तो आप जोड़ लोगे लेकिन तरीका देखना साथी इस तरह के सवाल में हम पहले कुछ ऐसा ही करते हैं चुकि टू केजी आलू का मूले इक्वल कितना दिया है? 10 रुपया लिख लो ठीक? फिर क्या करोगे? एक एक नियम पर लगाएंगे यहाँ पर लिखोगे इसलिए वन केजी आलू का मूले बराबर कितने का निकालोगे? वन केजी का इस तरह से असान हो जाएगा तो टू केजी का 10 रूपय है तो 1 kg के निकालोगी इस तरह करके तिया जाएगा 5 रूपया यानि कि आलू जो है 5 रूपय किलो थी आज के 10 साल पहले की बात है आज की बात नहीं है आज तो 20-25 रूपय किलो है ठीक अब आगे देखता इसलिए 4 kg आलू का मूले आलू को इंगलिस में फोटाइटो बोलते हैं कुछ लोग सर्मार रहे होंगे नहीं समझना आ रहा होगा तो समझ ले ठीक है आलू का मूले मतलब फ्राइस या रेट इक्वल क्या हो जाएगा 5 इंटू 4 इक्वल 20 रूपया जल्दी से इसको नोट कर ले प्रिंट कर ले चाप ले या फिर स्क्रीन साट ले ले फिर हम अगला चलते हैं आगे बढ़ते हैं पूरा देखना ध्यान से देखना अगला सवाल नमबर दूसरा देखना ध्यान से समझना क्या कह रहा है करा कि एक मजदूर एक दिन में तीन मीटर लंबी दिवार तयार करता है एक मजदूर है एक आदमी है जो कि एक दिन में तीन मीटर लंबी दिवार बनाता है आप समझ रहे होंगे घर बनता है कोई भी मकान बनता है बिल्डिंग बनती आप देखे होंगे तो एक मजदूर आता है तो एक दिन में तीन मीट बना रहा है, दो हो जाएंगे तो 6 मीटर बनाएंगे, तीन हो जाएंगे तो 9 मीटर बनाएंगे, है ना, इसको ऐसे लिख सकते हो, चूंकि, एक मजदूर, एक मजदूर, एक दिन में दीवार बनाता है, कितना, दीवार बनाता है बराबर, कितना, 3 मीटर, ठीक है, अब यहाँ लिखोगे, इसलिए, 3 मजदूर, कितना मजदूर, 3 मजदूर, एक दिन में, एक ही दिन में पूछ रहा है, दीवार बनाएंगे, लिख लो ऐसे, ये, बनाएंगे, इक्वल 3 इंटू 3 बराबर 9 मीटर, बात समझ में आई न, अगर कोई अकेला है, तो जो काम करेगा, अगर 2 लोग हो जाएंगे, तो काम 2 गुना हो जाएगा, 3 लोग हो जाएंगे, तो 3 गुना 4 लोग हो जाएंगे, तो 4 गुना इस तरह से, जितने ज़्यादा लोग होंग वो बहुत ही मात्वपूर्ण है और बहुत ही आसान है लेकिन उसको देखने के पहले आप उपर अगर ध्यान से देखो तो कुछ चीजें लिखी गई है कि 16 अक्टूबर से DLAD की सभी लाइब कलासे PVR Study Group चैनल पर होंगी PVR Study Group चैनल PVR Study लाबाद चैनल का ही दूसरा चैनल है तो आप लोग इसको जरूर सब्सक्राइब कर लेना जिससे आपकी कोई भी फ्री की कलास में इसे नहों ये सभी कलास इस चैनल पर विल्कुल फ्री होंगी और जीरो लेबल की मैत भी उसी पर होने वाली है क्योंकि PVR Study पर नया प्लान बन रहा है याद रखना चलिए कुछ मजदूर किसी कारे को चार दिन में करते हैं भाई कोई भी काम है कुछ मजदूर मतलब मजदूर निश्चित नहीं कितने हैं लेकिन वो उस काम को चार दिन में पूरा कर देते हैं मान लिज़े कि आपके यहां घर बन रहा है तो कुछ मजदूर हैं यह नहीं पता कितने हैं लेकिन वो चार कमरे जो है चार दिन में बना देते हैं चार कमरे कितना दिन में बना देते हैं चार दिन में बना देते हैं एक दिन में एक दिन में नहीं चार दिन में पूरा कर रहे ना यहां पर लिखो चार दिन में करते हैं कुछ मजदूर चार दिन में करते हैं बराबर एक कार भाई एक कार पूरा कर देते ना चार दिन में फिर नीचे क्या लिखोगे कहरा कि एक दिन में कितना करेंगे फिर लिखो वही मजदूर वही मजदूर एक दिन में कार करेंगे कितना करेंगे एक बटा चार कारे करेंगे है ना कितना करेंगे वन अफान फूर कारे करेंगे अगर इसी में पूछा जाए कितना सेस रहेगा भाई कितना सेस रहेगा काम तो एक था ना लेकिन एक दिन में अगर एक बटा चार करेंगे तो सेस कितना रहेगा आप ऐसे लिख लो नीचे, 6 car 6 car equal 1 upon ये 1 minus 1 upon 4 इसको subtract करोगे 4 minus 1 upon 4 equal 3 upon 4, यानि कि 3 बटा 4 car is 6 रह जाएगा और 1 car is जो है उसमें क्या हो जाएगा, 1 car में से 1 upon 4 हो जाएगा, और 3 upon 4 क्या होगा, वो बचा रह जाएगा, ठीक है आगला नोट करना सवाल जल्दी से इसको बहुत फास्ट लिखिए स्क्रीन साट लिजी देर मत करिए क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं होता हमारे पास जिनको नहीं समझ में आए वो वीडियो को पीछे करके फिर से लिखें लेकिन जल्दी करें लेट ना करें और जो बात मैंने आपको बता दिया क्लास में उसको कंठस्ट कर लें गड़ी सिखाने की पूरी जिम्मेदारी होगी अगर आप ध्यान से देखोगे तो 20 किलो मेटर पर तिगंटे से 120 किलो मेटर की दूरी चलने में कितना समय लगेगा सवाल नमबर यहां पर लिख लो पच्वा नमबर चगुथा नमबर कुछ भी लिख लो क्या कह रहा है कि 20 किलो मेटर पर तिगंटे की चाल से चलने पर 120 किलो मेटर की दूरी तैं करने में कितना समय लगेगा तैं करने में इसको नोट करो कितना समय लगेगा ये मूँ फैला के देखने इस नहीं होने वाला है सवाल लिखो के कॉपी में नोट्स बनाओगे समझोगे तब मज़ा आएगा जो कुछ डाउनलोड करकर करके रख लेते हैं ना अगर बत्ती जलाते रहते हैं राम का नाम ले लेके बाकि कुछ होता नहीं देखो बीस किलो मीटर परति घंटा क्या है चाल है लिख लो जो दिया है सिम्पल सी बात है यार इसमें क्या दिया है चाल बराबर बीस किलो मीटर परति घंटा ठीक है, दूरी भी दी गई है आपको दूरी दी गई है 120 किलो मीटर समय पूचआ गया है ये तो बन गया चाल दूरी वाला सूत्र लग जाएगा आप जानते हो न, क्या होता है ये चाल बराबर दूरी बटा समय तो लगा दो न, चाल कितنا है 20 दूरी है 120 हो जाएगा समय इक्वल वीस यह 120 बटा वीस छे कितना आ गया समय बराबर छे घंटे कितने टाइम लगेगा छे घंटे का समय लगेगा सिंपल सी बात थी नोट कर लिया होगा आपने है न कर लिया आगे चलें ओके अगला देखना गौर से देखना क्या कहरा है सवाल कहरा कि निम्नांकित सारडियों में अनुलोम समानुपाद संबंध एक्स अपान वाई कमान ग्याद कीजिए मतलब एक्स कमान दिया है वाई कमान जो है वो भी दिया गया है और एक्स अपान वाई निकालना है देखिए हमन 28 और तीयं यह क्या होता है 42 यहीं दिया है कुछ और दिया है ना 46 और 112 124 दिया है ठीक है क्या दिया है 46 कि यह 46 तो नहीं दिया था 56 एक 112 कि चौदा ठाइस चपन एक सो बारा एक सो चोविस अबटे इसमें जो ऊपर दिया है 32 तक दिया है मैंने समझ पारा हूं 248 16 32 248 16 32 देखो इसमें 6 वाला नहीं दिया है ठीक है फिलहाल इससे कोई मतलब नहीं मैंने कुछ भी लिख लिए आप कुछ भी लिख लो इससे कोई मतलब नहीं है हमने इसको चलो 224 लिख लिए बुक में आपका एक पार्ट नहीं दिया था इसमें तो साथियों यक्स कमान दिया है यक्स कमान सब दिया है यक्स वाई कैसे निकालोगे यह सिंपल सी बात है यक्स अपान वाई कर लो मतलब दूइ बटा यह हो गया चवदा इसको काट देंगे सरल करना मतलब होता है वह अपान क्या है 7 कितना है वह अपान 7 वैसे इसमें क्या हो जाएगा यह 4 अपान 28, 4 अपान 28 को simplify करोगे 4 और 4 से बंज़ा 28 यह 6 अफान 56 हो जायागा इसको भी काट दो लेकिन यह कटेगा ही नहीं सिधा सिधा तो पूरा पूरा नहीं कटेगा है ना दो से कटेगा दो त्याइए छाए दो दुना चार दो अठे सोला हो गया इसको भी सिंफलिफाई कर दो और यहां पर पहले लिख लो नीचे यहीं पर मत काट देना जहां पर है क्योंकि जहां पर खाना बनता है उसी में नहीं खा लिया जाता यह हिंदु धर्म की मान चुक 32 वन अपान 14 बात समझ में आई ना अगला क्या है 16 अपान 124 कितने से कटे गई यह इसको भी काट दो चाहर जिससे भी कट जाए 8 से काट दो 8 एकम 8 यह हो जाएगा 4 444 नहीं कटेगा 8 से 4 से कटेगा हाँ बिल्कुल 4 चुक 16 चार तिया ही 12 और 4 एकम 4 यह 4 बटा 31 आ है ना इसको भी काट दो 8 से काट होगे तो 8 दूना 16 बचेगा कितना 4 दूच्छा आठ से कट जाएगा यह 32 बटा 224 लिख लो 8 चुक 32 यह हो जाएगा 8 दूना 16 चाह बचेगा 8 ठाई 64 फिर से कटेगा यह दूसे कटेगा दो दूना 4 यह हो जाएगा 14 फिर दूसे कटेगा दो एकम सत्य मतलब कुल मिला के फाइनल में यार 157 आ गये यह यह भी कट जाता भी ठीक है अनलोम समानुपाद संबंध बताना था इसमें आप देखो कि 157 सभी में आएगा बट प्राबलम क्या थी न साथ आती हो जो हमने एक बदल दिया था उसी में वहना पान सेबन नहीं आया बस बाकी सब में आया यहां पर आप देख रहे होगे इसमें भी आया इसमें भी आया है और इसमें भी आया है इसमें दोनों को मैंने अंक बदल दिया था इस वज़ा से डिसमिस हो गया ठीक ना लेक बहुत मस्त कलास होने वाली कम समय में ज़्यादा सवाल. देखिए साथियों अगले सवाल में कहरा कि इसमें के कामान ग्याद कीजिए. अब ये कच्छा साथ की गडित है. अगर ऐसे कहीं आपको मिल गया रासी के कामान ग्याद कीजिए. तो ये तो मुद्दे की बात नहीं है. लेकिन मुद्दे की बात इसमें सिंफलिफिकेशन होता है. ध्यान से देखना. इसमें यक्स कमान दिया है जो साड़ी के सामने दिया है. इसमें वाई कमान दिया है. अब बताओ इसमें कहीं K है नहीं कैसे निकालेंगे K का मतलब यह होता है कि एक नियतांख है K क्या है एक नियतांख है यानि कि हमें एक सपानवाई कमान निकालना है तो जैसे पीछे किया था भी वही इसमें भी करेंगे यह 20 upon 40 डिवाइड कर दो 1 और यह 2 1 upon 2 आया कितना आया 1 upon 2 इसको भी वह से कर लो हाँ लेकिन एक बात ध्यान देना यहाँ पर यहाँ पर क्या करोगे पता है यहाँ पर आप इसको कुछ ऐसे ही लिखोगे K बराबर क्या लिखोगे K बराबर एक सा पानवाई तभी तो K कमान आएगा ना लिख लो K बराबर एक सा पानवाई तो बस वैसे करते चले जाओगे सभी में K बराबर इसको थोड़ा सार्ट में अगर आपको बताएं तो आप समझ गया होंगे इसको बाहर करके देख लो भाई यह इसको ऐसे करोगे K बराबर एक सा पानवाई K equal X upon Y equal X upon Y यह काटोगे 1 upon 2 यह हल करने का तरीका है एक एक अलाग अलाग कर लेना बाकि उसमें सारडी में जगा नहीं तो ज़ादा हम नहीं लिख सकते हैं इसको भी ऐसे करोगे यह भी क्या आपानटू इसको भी 60 बटा 120 करोगे ये भी क्या आएगा वनपांटू 80 बटा 160 करोगे ये भी क्या आएगा वनपांटू ये तरीका मने बता दिया ऐसे करना है ठीक न ये हो सकता है कम मजारा होगा इसमें लेकिन है अच्छा सवाल आगला देखना 4 किलो ग्राम चाय का मूले 420 रूपए है तो 12 किलो ग्राम चाय का मूले बताओ वाई सिम्पल सी बात है 4 किलो ग्राम चाय का मूले कितना है 120 रूपए देखिए जो सवाल हम बोलें उसको तुरंद हमारे मूँ से निकले तो आपके काफी में और छप जाए अगर ऐसा करते हो तो अच्छी बात है कुछ लोग तो इंतजार में रहते हैं कि मैं लिखूंगा तो लिखेंगे और कुछ तो ऐसे होते हैं जो मैं सवाल मोलता हूं तो भाग जाते हैं वो पढ़ने वाले नहीं होते हैं 4 किलो ग्राम चाय का मूले 420 रूपए तो बारा किलोग्राम चाय का मूले बताओ सवाल नमबर साथ लिख लो चार केजी चाय का मूले चार सो बीस रुपया हो सकता मैंने कुछ और रुपया बोला हो उसे नहीं मतलब है तरीका समझना सवाल का बस तो बारा केजी चाय का मूले बताओ देखिए साथियों अगर किसी चीज के बारे में हमें जानकारी होती है और उसको हम खरीदने या बेचने जाते है तो बहुत मज़ा आता है जोड़ घटा ना आता है अगर वो भी ना आएगा तो फिर हम हिसाब किताब ना कर पाएंगे फिर घाटा हो जाएगा बिजिनस में यहां पर लिखेचू की थोर केजी चाय का मूले देखो मैं दो थरीका बताओंगा इसमें कितना है 420 रुपया 420 रुप एच तो करना क्या है 12 केजी का निकालना है पहले 1 का निकाल लो इस लिए 1 केजी चाय का मूले बराबर क्या हो जाएगा 420 रुप एच बटे कितना 4 निकाल लो गुड़ा भाग कर लो आ जाएगा 4 से कटोगे 4 एक कम 4 0,455 मतलब 105 रुपय किलो चाय थी कितना थी 105 रुपय किलो तो इसमें कितने का निकालना था यार हमको बड़ा ज़ादा था न कितना था 12 केजी लिचे लिख लो इसलिए 12 केजी चाय का मूले बराबर 12 गुड़ा 105 12,5 12,1,2 बराबर 1260 रुपया ये तो पहला तरीका हो गया नोट कर लो जल्दी से स्क्रिन साट ले लो फटा फट फट फिर हम आगे बढ़ते हैं देखे इसमें हम आपको एक मेथेड और बताएंगे दोनों में से जो भी बेस्ट लगेगा बताना और इसमें अभी तक बहुत से ऐसे हमारे साथी करण है जो कि कलास को लाइक नहीं की है वो जल्दी से करने बीना देर करते हुए अगर कलास को लाइक नहीं करेंगे तो मज़ा नहीं आने वाला है ठीक है जल्दी से लाइक करने देर ना करें तुरन हो गया सभी का हो गया तो आगे चले देखें सवाल क्या था चार किलो चाय का मूले दिया था यहाँ पर लिख लो आप चाय तो चाय ठीक है और यहाँ पर क्या लिख लो मूले देखो सवाल सभी को याद होगा नहीं तो आप लिख लो पीछे करके वीडियो चार केजी चाय थी तो मूले कितना था 420 रुपया था कहरा कि 12 केजी चाय का मूल बताओ हमने मान लिया X रुपय चलो फटाफट कर लो बस हो गया आ गया ये क्या हो जाएगा 4 अनुपाते 12 ये समान उपाते 420 अनुपाते X ये भी तो आप जानते हो ना पढ़े लिक्यो बाहर बाहर का गुड़ा कर लो अन्दर अन्दर का तो ये क्या हो जाएगा 4 का गुड़ा X में हो जाएगा बराबर 12 का 420 में X बराबर 12 गुड़ा 420 बटा ये 4 कर लो X बराबर काट दो इसको 4 एकम 4, 4, 5, 20 ये देखो 1260 रुपया आया अब ये second method था comment करके बताना first method सही है कि second method अबस से comment करना अगर first method सही है तो लिख देना first a, अगर second सही है तो second a ठीक है बस कुछ भी लिख देना मतलब समझ में आए कि हाँ आप समझ गए ठीक है आठमा सवाल देखना साथियों इसमें बहुत ही मातोपुल है करा कि 30 मीटर प्रति सिकंड की चाल किलो मीटर प्रति घंटा में क्या होगी 30 मीटर प्रति सिकंड की चाल किलो मीटर प्रति घंटा में क्या होगी जब सवाल पूरा हो जाए तो स्क्रीन पर टच करके वीडियो को रोक लें लिख लें या फिर स्क्रीन सार्ट ले लें आप एक काम कर सकते हैं एक बार समझ लें पूरा अच्छे से उसके बाद वीडियो को दुबारा फे चलाएं और फिर नोट करें या स्क्रीन सार्ट लें इस तरीके से बहुत मजायेगा या अफलाइन क्लास तो है नहीं कि भाग ज जाएगी खतम हो जाएगी जल्दे लिचाफ लो तो सर मिटा देंगे मिटाने से भी आप फिर से लिख सकते हो वीडियो पीछे करके ठीक ना चलिए देखिये मतलब समझें 30 मीटर पर 30 सिकेंड सवाल नमबर अठामा लिक लो 30 मीटर पर 30 सिकांड को किलो मीटर पर घंटे में semaine से बदल यह देखिये यह बहुत ही आसान सवाल है लेकिन बहुत ही important है very very logical सवाल है आप सभी जानते हो चुकी one kilometer equal one thousand meter इसको note करना इसलिए अगर one meter बराबर निकालोगे तो one upon one thousand kilometer ठीक और ये भी लिखना चुकी one hour equal 3600 second क्या होता है एक गंटे में 3600 second होता है क्यूं चुकी एक गंटे में 60 मिनट होता है और एक मिनट में 60 second होता है गुड़ा करोगे 3600 second इसलिए एक सिकेंड में क्या होता है एक बटा 3600 घंटा होता है इसको मैं क्यों लिख रहा हूँ आपको याद करने के लिए चुकि यह इसमें काम लगे आप देखो भाई सिंपल सी बात है मीटर परती सिकेंड का मतलब हुआ कि उपर मीटर नीचे क्या सिकेंड यह तो है मीटर और सिकेंड में करना किसमें है किलो मीटर प्रती घंटे का मतलब हुआ कि किलो मीटर उपर नीचे क्या हो जाए घंटा हो जाए यानि कि जो मीटर है वो किलो मीटर में चला जाए और सिकेंड जो है वो घंटे मे में बदल जाए तो ऐसे क्या करेंगे मीटर को किलो मीटर में बदलेंगे तो आप जानते हो क्या वन मीटर में वन अपान 1000 km होता है न तो यह हो जायागा उपर 1 upon 1000 क्या यह km लेकिन यह 30 था तो 30 ऐसे रहेगा मतलब समझे न अभी सब समझ में आएगा 30 मैंने वैसे लिख दिया और यह मीटर की जगा फे 1 upon 1000 km कर दिया क्यूं क्योंकि हमेह km मिलाना है न नीचे वाला घंते मिलाना है तो चलो नीचे चलते हैं यह सिकेंड है इसे अमें घंते में बदलना है आप जानते हो UAन सिकेंड में 1 upon 600 घंटे होते हैं हैज न यह क्या करोगे वय म्यों अपन हो गया 395 घंटे बस हल कर लो आगे हो गया आपका काम यह हो गया 30 बटा 1000 और यह एक बटा 36 सो ठीक है कोई दिक्कत कोई कंफ्यूजन एनी डाउट बता देना जल दी से हो गया चलिए अब यहाँ पर मतलब समझे ना 36 दिया है कि 30 दिया है यार क्या दिया था तीफ ही तो दिया था अब क्या करना है बाहर बाहर का अंदर अंदर का गुड़ा कर लो आप सभी लोग जानते हो तो प्रिये मित्रों यह 30 गुड़ा 36 सो हो जाएगा और यह हो जाएगा 1000 का एक में करोगे कोई फरक ना पड़ेगा दो जीरो से दो जीरो काट दो यह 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 लो यह भी कट गया गुड़ा कर लो 36 अठारा क्या ठांसी लाया एक दिंद्री करनो एक दस 108 क्या हो गया यह किलो मीटर परतिगंटे बात समझ में आई नोट कर लो अगर कोई ट्रेन 30 मीटर पर 30 सिकंड की चाल से जा रही है 30 मीट पर 30 शेउंट मतलब 30 मीटर एक सिकंड में जा रही है ու एक सिकंड मतलब ऐसे मैं ऐसे कैन नहीं पैन किया हूं ऐसे कर दियो एक सिकंड इतने बे 30 मीटर चली जाती है तो वो ट्रेन 108 क्यो मीटर पर दिघंटे की चालिस से जा रही आगला सवाल नोट करना है अगला सवाल नोट करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है कुश्चन नमबर नाइन हो गई है का कह रहा है उसको भी देखना हाँ तो साथियों ये बहुत ही अच्छा सवाल है देख लो इसको भी सारडी टाइप का बना हुआ है ये तो बड़ा आजीब साला गरा मुझे अगला सवाल तो साथियों गागर में सागर है जी हाँ गागर में सागर है मतलब समझना यहां पर कहने का ये मतलब है कि बड़ा आजीब सा है कहरा कि इसमें दूरी दी गई है और कुछ चाल भी दी गई है और कुछ बात हैं इसमें खुद से निकालना है तो मतलब समझना इसमें कैसे क्या करना है देखिए कहरा कि एक कार एक कार मतलब एक कोई गाड़ी है जो कि 60 किलो मीटर पर तिगंटी की चाल से चलती है कहरा कि नीचे अंकित साड़ी में ABCD में चलित दूरियां आ दे गई है ABCD का मतलब ये ये दूरियां दे गई है ठीक उसके आगे एक दो तीन चार में समय दिये गए है ये दिये गए है तो तीर का परियोग करके सही संबंद बताईए कहने का मतलब कार की चाल निचे थै लेकिन दूरी बदल जा रही है जब दूरी बदल जाएगी तो समय बदल जाएगा और कितना होगा वो बताना है आपको अगर 120 किलोमेटर की दूरी है 60 की चाल है तो कितना समय लगेगा ये बताओ यहाँ पे सूत्र लगा दो ये जानते हो ना में चाल बराबर 2-1 समय कि ये मतलब नहीं ती मतलब ताइम ठीक चाल बराबर 2-1 समय तो चाल तो सम में 60 126 रख दो दूरी 120 समय मतलब ती निकाल लो क्रास मल्टीपल करके तो यह समय मतलब ती मैंने रख दिया मैं आपको शार्ड में बता रहा हूं 120 बटा 60 हो जायागा मतलब 2 यानि कि 2 घंटा आ गया कहने का मतलब 120 किलोमेटर अगर दूरी होगी तो समय कितना लगेगा दो घंटा लगेगा इसी तरह का आप 120 की जगह पर 180 रखके निकाल लो जो आएगा उसको वहां मिला देना फिर 200 रखके निकाल लो जिधर आएगा मिला देना 300 रखके और 240 रखके ऐसे ऐसे अलग अलग मान निकाल लोगे ठीक है इतनी बात पकी है तो हम आगे बढ़ते हैं साथियों इसकी अलामा बगल में आपको लिखा गया है देख रहे हैं PBR Study को Facebook पर अवस्य फालो करें जिससे आप हमारी सवीफ्री की क्लास को देख सके हैं तो यह गलती बिल्कुल ना करिएगा फालो जरूर कर लिजिएगा Facebook पर अगर यूज करते हैं तो वहाँ पर आपको सभी फ्री क्लास में लेगे कैसे करेंगे इसके लिए जहां पर फ्रेंड सर्च करते हैं वहां पर PBR Study लिख करके सर्च करना है बस मिल जाएगा जो उसे लाइक कर देना फालो कर लेना देखिए साथिओं दसमा सवाल बड़ा जीब सा है और इसको हो सकता है आपको confusion में डाल देए करके निमन सारडियों में कौन अनुलोम समान उपाती संबंध पर दरसित करती है देखो छोड़के मत भागना समझो के तब ही समझ में आएगा चुकी आगे चलके काम देगा लाहित में यह देखिए अनुलोम समान उपाती संबंध का मतलब यह होता है कि इन सारडियों में जो पद दिये गए उनको अगर हम हल करें तो सब बरावर आए एक जैसे आए तो अनुलोम समानुपाती संबंद पर दरसित करेंगे अगर ये कुछ आता है अलग ये अलग ये अलग एक तीर गाओं एक मीर गाओं तो नहीं होगा देखे इसको अगर आप सरल करोगे 5 वंजा 5 5 3 जा 15 1 अफान 3 आएगा इसको करोगे 8 वंजा 8 8 3 जा 24 तो ये 1 अफान 3 आएगा समझते जाना इसको करोगे 2 जा 2 और ये 2 एट जा एक बटा ठार आएगा मतलब कुछ अलग दिया यार काए दू बटा चतिश था है ना ठीक आगे समझना इस तरह का अगर आप आगे चलोगे 8 अफान 3 तो देखो एक बटा तीन आ गया देखो इसमें सब में आ रहा बराबर ना लेकिन एक गे में गड़बड हो जा रहा यार तीन 12 तीन 36 होता है ना यहाँ पर हमें लग रहा बुक में गलत दिया है यह दो की जगा पर आप 12 लिख लो 12 लिखोगे तो चूकि यह भी तीन आ जाएगा है ना यह 12 एक कम 12 बार तीन 36 तो इस तरह से क्या आएगा यह भी क्या होगे एक बटा तीन हमने ऐसा इसलिए लिखा चूकि हमें सिद्र करके एक में दिखाना है मैंने लिखा दी मतलब समझना यहाँ पर अगर दो लिखेंगे तो यह नहीं आएगा बराबर लिकिन आप सोच रहे होंगे दो लिखेंगे तीन लिखेंगे इससे नहीं मतलब सवाल गलत दिया गया था बुक में ठीक है तो यह राइट आंसर है मतलब कहने का यह है कि सरल करने पर देखो समय वहीं आ रहा न अब लिखेंगे अताया सारडी अनुलोम समान उपाती संबंध पर दरसित करती है ठीक अगला देखना अगर यह कोई भी एक डिफरेंस आ जाएगा बराबर ना आएगा तो लिखेंगे यह सारडी अनुलोम समान उपाती संबंध पर दरसित नहीं करती है इसमें देखो के वन अफान फाइफ हाल नहीं होगा इसको करोगे वन अफान थ्री हो जाएगा इसको करोगे थ्री अपान सेवन हल ना होग यह हो जाएगा वन फान टू यहां पर आप आप आएंगे कि हर एक जो है अलग अलगार असा बलगार इसका मतलब यह अनुलोम समान उपाती संबंध पर दरसित नहीं करती है ठीक ना नीचे देखना यह क्या है अनुलोम समान उपाती संबंध पर दरसित नहीं करती है इसक करेगी मतलब अगर ये काटने पीटने के बाद सिंफलिफाई करने पर अलग अलग पदाते हैं तो अनुलोम समानुपाती संबंद पर दर्सित नहीं करेगी सारडी अगर आएगा बराबर तो करेगी नोट कर लीजिए हो गया इतना आपकी जानकारी के लिए बता दू कि आप तो साथियों चलते चलते आपको बता दें अगर आप पूरा कंपलीट कलास चाहते हैं तो इस नंबर पर संपर्क करें वाटस अप करें मैसेज करें आप फोन कॉल करें और पूरा कंपलीट कलास आप घर बैठे देख सकते हैं मातर फाइफ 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 फॉर्टिन लेंगे जिनको अगर आपको लेना है तो आपको नंबर पर कंटेक्ट करना होगा डियरलेड की कलास आज सुबा 6 बजे से होगी ऐसा नहीं नहीं होगी लेकिन वो PBR इस्टेडी गूरूप चैनल पर होगी साड़े 6 बजे से अगला सेमेश्टर वाली भी होगी 8 बजे से 10 वाली भी होगी लेकिन इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे तब ही मिलभाएगी क्योंकि हो सकता ये कलास जो है इस चैनल पर ना हो उसी चैनल पर होगी जीरो लेबल की मैथाज से आपकी फिर से सुरू हो गई है अब ये आपको सब्ता हमें 3 दिन जरूर मिलेगी ठीक है 3 दिन मिलेगी उसमें आपको सारी कलास अपडेट कर दिया जाएगा जो पुरानी कलास से नहीं अपडेट थी मतलब खराब क्वाल्टी थी तो चलते हैं सुक्रिया 6 बजे से देखना PVR Studio Group चैनल पर DLA का महित बेसिक कांसेप्ट सब के लिए महत्त पुरूर होगा